आज में पताने वाले हॉलूट के पाच वेव सिरीज के बारे में जिसे सबसे जादा पसंद किया गया है और देखा गया है और आप इन वेव सिरीज को हिंदी में भी देख सकते हैं So let's start the video Shadow and Bone Shadow and Bone 2021 में रिलीज की गई थी इसका पहला एपिसोड एपरिल 2021 में रिलीज किया गया था और इसको लोगों ने काफी पसंद भी किया है यह वेव सिरीज आपको नेट्फलिक्स पर देखने को मिल जाएगी इसके आम डिवी पर रेटिंग 7.9 है और यह एक fantasy drama series है जिसमें action thriller भी है इस series में total 8 episodes है The Witcher भी Hollywood की best web series में से एक है इस web series को भी लोगों ने बहुत पसंद किया है यह एक fantasy drama web series है जो कि action से भरी हुई है इसे December 2019 में रिलीज किया गया था और आभी तक इसका दो seasons आ चुका है इस web series को आप Netflix पर देख सकते हैं इसको लोगों ने काफी जादा पसंद किया है इसको IMDb पर 8.2 ratings है जो कि बहुत अच्छी rating मानी जाती है अगर आप भी web series के fan है तो यह web series आपको ज़रूर देखनी चाहिए और आप इसे हिंदी में भी देख सकते हैं Game of Thrones जाए तो Game of Thrones लोगों की पहली पसंद है इस web series के IMDb पर 89.3 है और इसको हिंदी में भी रिलीज किया जा चुका है आपको इस series जिनी प्लस होस्टार पर मिल जाएगी अगर आप लोगों ने अब तक ही series नहीं दीखे तो जाकर जुरूर देखिए आपको बहुत ही पसंद आईगी यह series और हाई यह 18 प्लस ओडिन्स के लिए है The 100 The 100 एक American drama wave series है जिसके स्टोरी बिलकुल ही अलग है अब भी तक इसके साथ seasons रिलीज किये जा चुके हैं इसका पहला season 2014 में रिलीज किया गया था और इसके सभी season को लोगों ने काफी जारा पसंद किया था इसका MDP%6 rating है जो की एक अच्छी rating की list में आती है यह action drama thriller से भरी wave series है जो लोगों दौरा काफी देखी गई है यह wave series आपको Netflix पर देखने को मिल जाएगी अगर आपको Hollywood wave series देखना पसंद है तो एक बार इसे ज़रूर देखें Lucifer काफी अच्छी और मज़िदार Hollywood wave series है जिसका पहला season 2016 में release किया गया था और आप तक इसके 6 seasons आ चुके हैं और इसके सभी season आपको Netflix पर मिल जाएंगे यह series romance thriller fantasy और ड्रामा से बरपूर है और यह series काफी आलग है क्योंकि इसमें हेल का किंग Lucifer के बारे में दिखाया गया है इसमें Lucifer हेल से बोल होकर धरती पर आ जाता है और Los Angeles में एक कलब चलाता है और उसके पीचे पीचे डिमस और एंजल से भी आ जाते हैं उसे वापस हेल ले जाने के लिए और यह बहुत ही मज़ेदार वेब सीरीज है और आगे की स्टोरी के लिए आपको यह series देखने पड़ीगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब जरूर कर देना और इसी तर अच्छाची वेब सीरीज के बारे में जानकारी लाता रहूंगा इसलिए चैनल को सस्क्राइब करके नॉटिफिक्शन बेल को आउन करना मत भूलना समिलते है नेक्स्ट वीडियो में